हम लोग समझेंगे कि यू को किस किस तरीके से चेंज करते हैं और यू की जगह पर कौन-कौन से Pronoun आएंगे और कौन-कौन सी चीज़ें नहीं आ सकती हैं। तो चलिए देखते हैं। अगर हम बात करें राम सेस डैश, यानी टू के बाद डैश, यू, यू, योर या फिर योर्स। अब क्वेश्चन ये आता है कि हमें अगर रिपोर्टेड स्पीच में यू मिलता है, योर मिलता है, कुछ भी मिलता है, यू की सीरीज अगर पूरी मिलती है ये वाली, तो हम इसकी जगह पर कौन सा शब्द लाएंगे और रिपोर्टिंग वर्ब में सेस के पहले चेंज करेंगे कि सेस के बाद वाले शब्द के साथ चेंज करेंगे। अब मैंने यहाँ पे बाद वाला शब्द लिया है, ऐसा क्यों किया है, उसका रीज़न है। अगर मैं बोलूँ जैसे मेरा नाम राम है और एक व्यक्ति और है जिसका नाम मान के चलो मोहन है, मेरा नाम राम है, उसका नाम मोहन है। मैंने कहा, मैंने मोहन से कहा कि तुम जा रहे हो, मैंने मोहन से कहा तुम जा रहे हो, तो मैंने बोला, यानी कि राम ने बोला मोहन से कि तुम जा रहे हो। अब यहाँ पर सेंटेंस कैसे बना, सेंटेंस को एक बार बना लो कि राम सैड ले लो या सेज ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, सैड टू मोहन, ठीक है, और लगाए comma to comma you are going. अब हमें अंदर ये पता करना है कि अंदर वाले सेंटेंस में जो काम हो रहा है वो कर कौन रहा है। तो राम ने मोहन से कहा कि तुम जा रहे हो, तो कौन जा रहा है, राम खुद जा रहा है कि मोहन जा रहा है? वेरी गुड, एक बार फिर से समझ लो। मेरा नाम राम है और मैंने मोहन से कहा कि तुम जा रहे हो, तो जा कौन रहा है रियल में? मोहन जा रहा है, मैं थोड़ा ही आ रहा हूँ। यानी कि राम ने खुद के लिए नहीं बोला कि मैं जा रहा हूँ, राम ने तो ये बोला है कि तुम जा रहे हो, इसका मतलब यू, यानी कि ये अंदर जो यू है ये यूज़ किया है मोहन के लिए और मोहन ही जा रहा है। इसका मतलब यहाँ पर ये समझ में आता है कि यू, यू, योर या फिर योर से कोई भी शब्द आता है तो बाहर वाले ये ऑब्जेक्ट के बारे में बताता है कि ये वाला सेंटेंस अंदर वाले जो वो बाहर वाले ऑब्जेक्ट के लिए है। क्लियर? चलो अब आते हैं सेंटेंस पर। अब यहाँ पर क्या-क्या आ सकता है हम वो देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस के सारे शब्द आएंगे। तो हम शुरुआत करते हैं मी से। अगर यहाँ पे मी आ गया मान के चलिए, तो यू की जगह क्या क्या आएगा, तो हम यू को पहले डिवाइड कर लेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न ये होगा कि यू के चेहरे दो हैं सेम, एक तो आपका ये वाला you subjective और एक ये वाला you objective, ये दोनों के चेहरे सेम हैं। हम पहचानेंगे कैसे? दो तरीके सिंपल से हैं। पहला तरीका ये है कि अगर आपको कॉमा एट कॉमा के ठीक बाद लिखा मिले यू तो पहला वाला है, नंबर एक। नंबर दो, Verb के ठीक पहले रखा है, जैसे कि you are तो आर के पहले यू है, you have तो हैव के पहले यू है, you go to college तो गो के पहले यू है, तो वर्ब से पहले अगर है तो मेरा यू है। बाकी कहीं पर भी बीच में यहाँ पर यहाँ पर कहीं पर भी लिखा हो तो समझ लेना दूसरा वाला यू है, ठीक है। तो अगर मैंने लिए मी, तो मुझे देखना है कि मुझे ये सारे सारे शब्द, चारों के चारों वर्ड जो हैं वो मुझे मी से चेंज करने हैं। तो इसका ये तो को पहला वाला यू है, ये मान के चलो दूसरा वाला यू है, ये योर तीसरे नंबर पे आता है, ये चौथे नंबर पे आता है, लिस्ट में आप देख सकते हो यहाँ तक। अब मुझे यू की जगह मी से चेंज कर, तो मैंने बताया था आपको आई वाले वीडियो में कि यहाँ पे जो भी Pronoun आते हैं वो खुद वही आते हैं Pronoun की जगह पर। तो मुझे मी की, देखो मी दूसरे नंबर का है, यू पहले नंबर का है, तो मुझे पहले नंबर का चाहिए। यू के ठीक ऊपर देखो तो मुझे मिलेगा आई, मी के नीचे यू खुद दूसरे नंबर का, तो यू खुद आ जाएगा यहाँ पर। सॉरी मैंने गलती कर दी छोटी सी, यहाँ पर हाँ आई आएगा और यहाँ पर आएगा मी, क्योंकि यहाँ पे ये खुद Pronoun खुद ही आएगा ना। तो पहले वाले यू के हिसाब से आएगा आई, दूसरे वाले यू के हिसाब से आएगा मी, तीसरे वाला अब मी देखो यहाँ पर योर तीसरे नंबर का है, ये तीसरे नंबर का है, मी का तीसरे नंबर का, तो मी के तीसरे नंबर का देखो तो यहाँ पर आ जाएगा माई। चौथे नंबर का, तो मी के चौथे नंबर का चेक करो यहाँ से माइन, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि सॉरी चार तक, तो यहाँ पे चौथा वाला चौथे की जगह पर आएगा। फिर से एक बार देख लेते हैं, मान के चलो कि अब की बार ये यू जो है वो प्लूरल वाला है। राम ने तुम लोगों से कहा, राम ने तुम लोगों से कहा, तो यू दो होते हैं, मैंने तुमसे कहा तो एक, मैंने तुम लोगों से कहा तो ज़्यादा, तो you plural भी होता है सिंगुलर भी हो सकता है। अब यहाँ पर अगर मैं वी मान लेता हूँ, यानी कि सॉरी अस, अगर मैं अस मान लेता हूँ तो अस में थोड़ी सी प्रॉब्लम ये कि अस की जगह हम लोग यहाँ पर, हम लोग यहाँ पर दे लेंगे। अब कहोगे सर यहाँ पर वी क्यों नहीं आ रहा है, तो उसका रीज़न ये कि हम लोग वी की जगह दे यूज़ करते हैं। अब ये कब यूज़ करते हैं वो आगे देखेंगे, इसको मैं आपको अलग से उस वाली वीडियो में जो वी का दे ये सब जो Pronoun चेंज आगे करेंगे तब मैं आपको यहाँ पर रूल बता दूँ, बहुत छोटा सा है, कन्फ्यूज़न ना हो इसलिए मैं इसको यहाँ पर ड्रॉप कर रहा हूँ, परेशान मत होना, आगे बता दूंगा। तो यहाँ पर आपकी बार लेते हैं खुद यू, अगर यहाँ पर यू है तो कोई दिक्कत नहीं, यू की जगह यू आएगा, इसकी जगह वही यू आएगा, यहाँ पर भी योर आएगा और यहाँ पर योर्स आएगा। जो Pronoun जैसा है वो वैसा ही रख दिया जाएगा, यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे आई मी माई का आई मी माई ही हुआ था। अब यहाँ पे लेते हैं शी, यानी कि यहाँ पर आएगा हर, अगर हर आता तो ये लड़की है, तो यहाँ पे हर जो है हर का पहले नंबर का, तो सी, यू के ठीक नीचे देखो सी, यू के नीचे हर, फिर से योर के नीचे देखो तो हर, तीसरे वाले तीसरे नीचे हर, और यहाँ पे चौथा वाला हो जाएगा हर्स, एच ई आर एस। फिर से अब की बार अगर मिला हमें हिम, अगर हिम मिला तो यू की जगह हो जाएगा ही, फिर दूसरा वाले यू की जगह नीचे हो जाएगा हिम, योर के नीचे चेक करो तो हो जाएगा हिज, और यहाँ पर फिर से योर के नीचे चेक करो तो हो जाएगा हिज। इट क्यों नहीं आया? क्योंकि इट निर्जीव होता है। देम क्यों नहीं आएगा? हाँ देम आ सकता है, देम को समझ लो। अगर देम मिला तो इसका मतलब यू को चेंज करोगे, देखो देम दूसरे नंबर पे है, मुझे यू के ठीक नीचे चाहिए तो यू के ठीक नीचे सब्जेक्टिव की जगह आ जाएगा दे, दूसरे नीचे आ जाएगा देम लिस्ट के हिसाब से, यहाँ पर their T H E I R, यहाँ पर हो जाएगा देयर्स। तो ये रहा तरीका। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और आता है कि क्या हम यहाँ पर, क्या हम यहाँ पर आदमी का नाम ले सकते हैं? बिल्कुल। अगर मैं कहूँ Ram said to the boy, अगर मैंने यहाँ पे बॉय ले लिया, बॉय का मतलब मेल यानी कि मैस्कुलिन जेंडर, और लड़की अगर तो फिर फेमिनिन जेंडर। अगर फेमिनिन जेंडर है तो सी हर हर वाला, अगर मैं यहाँ पर सीता, नेहा, स्नेहा, पूजा, आरती, खुशबू, कुछ भी मैं यहाँ पे नाम लिखता हूँ तो रहेगी तो लड़की ही। तो लड़कियों वाले अगर जेंडर आते हैं तो यहाँ पर सी हर हर चलेगा, चाहे सी आ जाए तो भी हर, सी हर हर रहेगा, और सी और, और सी आ जाए तो भी वही रहेगा, किसी महिला का नाम आ जाए तो भी वही रहेगा। अगर यहाँ पे ही हिम आता है तो ही हिम हिज बदलेगा, किसी आदमी का नाम आता है तब भी Pronoun ही हिम हिज ही रहेगा। अब यहाँ पे अगर कोई पोस्ट आ जाए, डॉक्टर है, टीचर है, तो पोस्ट हमने सीखा था वो आदमी होते हैं, यानी पोस्ट या फिर जॉब अगर बात करेंगे हम लोग तब भी ही हिम हिज वाली लाइन ही चलेगी। क्लियर? अगर यहाँ तक बात समझ में आ चुकी है तो अब आगे बढ़ते हैं। She says to me you can come with me. चलो सी का हो जाएगा सी, सेज टू का हो जाएगा टेल्स, मी का हो जाएगा मी, कोमा टू कोमा जगह दैट। अब यहाँ पर ध्यान नहीं देना, यहाँ पर यू है, यहाँ पर मी है, कंफ्यूज नहीं होना है। देखो ये वाली लाइन अगर आएगी, यू वाले आएँगे तो यू वाले सारे सारे शब्द बदलेंगे यहाँ से। आई मी माई माइन चारों में से कोई भी शब्द आ जाएगा तो ये वाली लाइन पूरी पूरी चेंज होगी यहाँ से, यानी कि सब्जेक्ट से। आई चेंज होता है सब्जेक्ट से, you change होता है ऑब्जेक्ट से। थर्ड पर्सन कहाँ जाएगा वो चेंज नहीं होता, वो बात करेंगे आगे। तो यू को चेंज करेंगे मी से, तो हमने ध्यान दिए तो यू तो ये पहला वाला है क्योंकि कॉमा टू कॉमा पहले है, दूसरी बात ये हेल्पिंग वर्ब से पहले है तो ये पहला वाला है। मी के पहला वाला मैंने चेक किया तो मेरे मुझे मिला आई, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा आई। सेंटेंस प्रेजेंट में इसलिए कैन का रहेगा कैन.
कम का रहेगा कम, विद का रहेगा विद और मी। मी मैं अगर चेक करूं तो मी चेंज होगा बाहर के सी से, तो मी कौन से नंबर के भैया, मी है दूसरे नंबर का। मी अगर दूसरे नंबर का तो सी का दूसरे नंबर का, मी के नीचे, सी का दूसरा मी के नीचे ठीक मैं चेक करूं तो लड़की के लिए आएगा हर, तो यहाँ पर हो जाएगा हर। अगर यू मी माई कुछ भी कॉम्बिनेशन में अगर मिल जाए तो यू वाली पूरी line you you your yours change होगा बाहर के ऑब्जेक्ट से, ये सारे सारे शब्द। अगर आई मी माई माइन चारों में से कोई भी शब्द मिल जाए तो वो चेंज होगा इसके हिसाब से, ठीक है। और देख लेते हैं, the man said to him, the man का the man, said to को चेंज करते हैं, वेरी गुड, हिम का हिम, सेंटेंस में यहाँ पर आ जाएगा दैट। यहाँ पर रखा है योर, योर को चेंज करेंगे हिम से, तो योर है तीसरे नंबर का, तो हिम के तीसरे नंबर का, हिम के तीसरे नंबर का होता है हिज, तो यहाँ पर हो जाएगा हिज, एम का हो जाएगा एम। अब रुकना है, मैंने पिछली वीडियो में बताया था जब भी हमें सेड और सेड टू बाहर मिले तो अंदर का टेंस चेंज होगा, तो वहाँ पर सेड है तो यहाँ पर इज एम आर का होता है वॉज वर, तो यहाँ पर इज की जगह हो जाएगा वॉज, नॉट का नॉट, मच का मच और डिफ़िकल्ट का डिफ़िकल्ट, नो प्रॉब्लम, डिफ़िकल्ट, ठीक है। आगे he said to you I stand with you, he said to you I stand with you का मतलब मैं तुम्हारा सपोर्ट करूंगा, मैं तुम्हारे साथ में हूं। तो ही का ही, सेड टू का हो जाएगा टोल्ड यू दैट. अंदर मिला मुझे आई, आई को चेंज करेंगे ही से, तो ही का, अब मैंने बताया तो Pronoun जो आता है वही चेंज करते हैं, तो आई की जगह खुद ही आ जाएगा, क्योंकि आई को अगर ही से चेंज करेंगे तो खुद ही आएगा। अब यहाँ पर स्टैंड बाहर चेक करें तो सेंटेंस अपना पास्ट में, स्टैंड फर्स्ट फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म चेंज होती है सेकंड फॉर्म में, यानी प्रेजेंट डेफिनेट चेंज होगा पास्ट के इंडेफिनेट में। रूल्स में आगे अभी बताऊंगा डिटेल में एक एक करके, अभी हम लोग Pronoun पहले देख लें। स्टैंड की सेकंड फॉर्म हो जाएगी स्टूड विद। अब ये यू जो है दूसरे नंबर का, क्यों? क्योंकि सेंटेंस के बीच में आया है बाद में। अब यू को चेंज करें बाहर के यू से, तो यू को चेंज करें यू से तो खुद यू आएगा, जैसे हमने अभी पहले देखा था। तो यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। एक और देखते हैं, your uncle said to Ram, तो योर अंकल का योर अंकल, सेड टू का हो जाएगा टोल्ड, राम का हो जाएगा राम, कॉमा टू कॉमा जगह हो जाएगा दैट। अब यहाँ पे आई को चेंज करेंगे बाहर से, तो अब मेरे कुछ लोग यहाँ पर ये ध्यान दे रहे होंगे कि यहाँ पर योर के हिसाब से यहाँ पर अब यू आएगा, नहीं, यहाँ पर योर अंकल, मैं कहूँ तुम्हारे अंकल, तो रियल में शब्द कौन है? तुम्हारे से कोई मतलब नहीं है, अंकल से मतलब है। तो your his आवाज़ से कोई मतलब नहीं होता। यहाँ पर जो शब्द रखा हुआ हमें उससे मतलब है, अंकल, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। अगर यहाँ पर अकेला यू होता, मी होता, आई होता, ऐसे शब्द होते तो मानते हैं हम लोग। तो हम लोग यहाँ पे इनको छोड़ते हैं, जो रियल शब्द है उसको ध्यान देते हैं। अंकल एक मेल जेंडर है तो यहाँ पर आई की जगह होगा ही। सेंटेंस पास्ट में इसलिए आई के हिसाब से, प्रीवियस वीडियो जो मैंने बताया था फिर से बता रहा हूँ, आई यहाँ पर फिक्स्ड सेंस देने के लिए, कंफर्म सेंस देने के लिए विल ला रहा है, सेल नहीं ला रहा है। ऐसे ही ही के साथ में यहाँ पे विल ना होकर के सेल आएगा। सेल क्यों यहाँ पर आएगा? शुड। टीच का हो जाएगा टीच, सेंटेंस पास्ट में है ना इसलिए मेरा शुड हो जाएगा। अब यहाँ पर यू है, बाहर कौन है? राम। तो राम का मतलब ही, ही के दूसरे नंबर का हो जाएगा हिम, क्योंकि यू दूसरे नंबर का बीच में आया इसलिए यहाँ पर हो जाएगा हिम एट सेवन। फिर से समझो, यहाँ पर अंकल ही है इसलिए आई के हिसाब से आ जाएगा ही। यू दूसरे नंबर का है तो मैंने चेंज किया बाहर के ऑब्जेक्ट से राम मुझे मिला, राम का दूसरे नंबर का, राम का मतलब ही, ही का मतलब हिम, तो यहाँ पर हो जाएगा हिम। आई अपने साथ में डिटर्मिनेशन देने के सेंस में यहाँ पर आ रहा है विल, तो मुझे यहाँ पर ही के हिसाब से यूज़ करना चाहिए शुड, सेल, तो सेल का हो जाएगा should. He said to the teacher, तो देखो ही टोल्ड द टीचर और आ जाएगा दैट। यहाँ तक किसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने देखा यू पहले नंबर का है, बाहर के ऑब्जेक्ट से देखा तो ऑब्जेक्ट में तो एक टीचर है, कॉमन जेंडर है, कॉमन का मतलब यहाँ पर एक पोस्ट है, पोस्ट का मतलब ये ही है। तो हमने यहाँ पर देखा तो यहाँ पर यू के हिसाब से यहाँ पर मैंने देखा पोस्ट के लिए तो केवल एक ही शब्द है ही, तो यहाँ पर आ जाएगा ही। सेंटेंस पास्ट में होने की वजह से हो जाएगा कुड, कैन का, टीच का हो जाएगा टीच। अब जब भी आपको वी मिले अंदर तो कर देना दे में चेंज, रूल नोट कर लो। अस अंदर मिले तो चेंज करने कर देना देम में, अवर अंदर लिखा मिले तो चेंज कर देना देर में, आर्स लिखा मिले अंदर तो चेंज कर देना देश में, देर में, देश में, ठीक है। अब यहाँ पे अस मिला तो अस को चेंज कर देंगे देम में, और एनी का एनी रहेगा, टाइम का टाइम रहेगा। वी अस अवर का बस छोटा सा रूल यही था कि दे, देम और देर में चेंज करते हैं, इस बात को आपको नोट करना है केवल। फिर आगे बढ़ते हैं, he said you can manage this now, तो ही का ही, सैड का sad, comma to comma that. अब यहाँ पर कोई है ही नहीं, अब यहाँ पर कोई है ही नहीं तो यहाँ पर एक और रूल निकल के आता है, ही सैड। अब ज़्यादातर बुक ये बताती है कि यहाँ पर यू की जगह आप आई या ही मान लो। अब मैं यहाँ पर आई मानूं कि ही मानूं, आप बताएँ।
ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं कि सर आई मान लो, कुछ लोग कह रहे हैं सर ही मान लो। मानेंगे दो ही, या तो ही या फिर आई। ठीक है, रूल के हिसाब से अभी यही मान के चलते हैं। तो he said, उसने कहा, you can manage this now. तो यानी किसी ने, उसने कहा कि तुम मैनेज कर सकते हो, इसका मतलब उसने किसी से कहा, यानी उसने मुझसे कहा। यहाँ पर मैं यू की जगह ही क्यों नहीं मान सकता हूँ, क्योंकि ही तो खुद बोल रहा है, ही खुद बोल रहा है, तो ही ये तो कहेगा नहीं कि तुम्हें मैनेज करना, यानी तुम्हें मैनेज करना चाहिए। ही नाम कहेगा तुम्हें मैनेज, नहीं, ही ने कहा कि तुम्हें मैनेज करना चाहिए, इसका मतलब उसने इशारा करके किसी से कहा। अब किससे कहा, या तो आई से कहा या तो ही से कहा, तो ही तो खुद बोल रहा है, तो यहाँ पर मान लेंगे हम लोग आई। अगर ही अवेलेबल है तो आई मान लो, अगर आई अवेलेबल है तो ही मान लो। फिलहाल ये रूल आपको इतना समझना पड़ेगा, आगे हम लोग डिटेल में और समझेंगे कि आई और ही की जगह कुछ और भी आ सकता है, वो स्पेशल है। तो यहाँ पर हो जाएगा I, can की जगह वेरी गुड मैनेज। अब सेंटेंस अपना पास्ट में, इसलिए दिस का दैट होगा। अगर प्रेजेंट में होता तो दिस का दिस, नाउ का नाउ ही रहता, तो दिस का दैट, नाउ का then. T H E N याद रखना, स्पेलिंग में मिस्टेक मिल सकती है एग्जाम में। She said you are a good boy. अब देखो यहाँ पर शी सेड that. अब, अब कुछ लोग कहें सर यहाँ पर आप आई मान लो, कुछ लोग कहेंगे सर यहाँ पर आप ही मान लो। आप दोनों के दोनों लोग सही यहाँ पर हो, लेकिन दिक्कत क्या है कि जब भी दो लोगों के बारे में बात होती है तो ज़्यादातर दूसरा व्यक्ति जो नहीं बोल रहा होता है वो आई ही होता है। अगर यहाँ पर आई नहीं है और यहाँ पे कोई व्यक्ति किसी से बोल रहा है जिसका नाम नहीं लिया है और अंदर यू है, तो ज़्यादातर वो आई से ही बात करेगा। उसने मुझसे कहा कि तुम एक अच्छी लड़की हो। अब यहाँ पर ही क्यों आएगा? ही इसलिए आएगा क्योंकि अंदर बॉय है, बॉय के बारे में बात हो रही है, इसलिए मेरा ही यहाँ पर सही है। अगर मैं यहाँ पे आई की बात करूँ तो आई लड़का और लड़की दोनों होते कॉमन जेंडर, तो आई भी सही है। तो यहाँ पर आई और ही दोनों ही सही हैं। सेंटेंस पास्ट में होने की वजह से यहाँ पर आ जाएगा वॉज, और आई भी वॉज लेता और ही भी वॉज लेता, दोनों कॉमन हो गए। He was a good boy, दोनों सेंटेंस हमारे सही हैं। खेल अभी शुरू नहीं है, खेल तब शुरू हुआ है। आगे देखो, uncle said you played with me very well. तो अंकल का अंकल, सेड का said, comma comma that. Uncle ने कहा कि तुमने मेरे साथ बहुत ही अच्छा खेला है। इसका मतलब अंकल ने मुझसे ही तो कहा होगा ना, क्योंकि अंकल तो यहाँ पर थर्ड पर्सन हो गए। किससे बोला? तुमसे बोला, तुमका मतलब यहाँ पर मैं, हालांकि ही ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं यहाँ पर आई लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर आई भी ले सकते हो और ही भी ले सकते हो। प्लेड सेकेंड फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म चेंज होता है पास्ट के परफेक्ट में, यानी कि हैड और third form. You had played विद अंदर मी है और मी को चेंज करें बाहर के सेट्स के पहले, सेट के पहले कौन है? अंकल। अंकल का मतलब ही, और मी दूसरे नंबर का है तो ही के दूसरे नंबर का चेंज करेंगे हिम में, वेल। ठीक है। अब जिन लोगों ने, जिन लोगों ने मेरे टेंस वाला पूरी सीरीज़ देखी है उनको मैं समझा देता हूँ यहाँ पर हेड क्यों आया है कि मेरे अंकल ने कहा कि मैंने उनके साथ बहुत ही अच्छा खेला है, तो खेलना पहले हुआ है कि अंकल का कहना पहले हुआ है? तो आप कहोगे सर कि खेलना पहले हुआ है और अंकल ने बाद में कहा है, तो जो काम पहले होता है वो सेंटेंस पास्ट के परफेक्ट में जाता है, इसलिए ये वाला सेंटेंस पास्ट के परफेक्ट में चेंज हुआ है। कॉन्टेक्स्ट में चेंज क्यों नहीं हुआ, इसका रीज़न यही है क्योंकि ये काम पहले हो चुका है इसीलिए परफेक्ट में गया है, और ये काम बाद में इसलिए गया है हमारा सेकेंड फॉर्म में। ये रहा बीच में कंजंक्शन, और यही कंजंक्शन से सेंटेंस अपना बन गया यहाँ पर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, जो कि बन रहा है यहाँ पर दैट से लेकर आखिरी तक नाउन क्लॉज। तो जिसने देखा है पूरा सीरीज वो तो सब कुछ समझ चुका होगा, जिसने कुछ भी नहीं देखा है वो चाह रहा है कि अभी सबको समझ में आ जाए, वो असंभव है, इम्पॉसिबल है। जब तक मेरी सारी वीडियोस नहीं देखोगे आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा ये सारी बातें। हालांकि आपको वेल के जब मैंने फुल स्टॉप लगाया था तब आपको बातें सारी समझ में आ चुकी होंगी, लेकिन उसके बाद जो मैंने बात समझाई वो आपको समझ में नहीं आई होंगी। रीज़न क्या है, यहाँ पे पास्ट परफेक्ट में ही पास्ट इंडेफिनिट वाला क्यों चेंज हो रहा है उसका रीज़न मैंने बता दिया, क्योंकि यहाँ पे दो काम हुए हैं, एक काम पहले हुआ एक काम बाद में हुआ। कहना बाद में हुआ, खेला पहले गया है। जब तक खेलोगे नहीं तब तक कहोगे कैसे, इसलिए यहाँ पर चेंज हुआ परफेक्ट में और ये वाला रहा अपना इंडेफिनिट में। ठीक है। Tarun said you are a good girl, तो तरुण का तरुण, सेड का सेड, that. अब यहाँ पर या तो आई आएगा या ही आएगा, किताबों के रूल। यहाँ पर आई तो आ सकता है लेकिन ही नहीं आएगा। मैं जानता हूँ दिमाग घूम रहा है, उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न ये है कि तरुण का तरुण हो गया, सेड का सेड हो गया, यहाँ पे दैट मैंने लगा दिया। अब यहाँ पर मैं आई तो ले सकता हूँ क्योंकि आई तो कॉमन लेकिन ही नहीं आ सकता है। क्यों नहीं आ सकता, उसका रीज़न ये है कि तरुण ने कहा कि तुम एक अच्छी लड़की हो, तो लड़की ही नहीं होता है, शी होता है। तो यहाँ पर इस गर्ल की वजह से यहाँ पर एक तो आई कॉमन हो सकता है, एक सी। याद रखिए बुक्स के बाहर निकलोगे तभी कुछ सीख पाओगे, बुक्स में उलझे रहोगे कभी कुछ नहीं सीख पाओगे। तो यहाँ पर इस बॉय की वजह से मैंने आई और ही ले लिया था, यहाँ पर इस गर्ल की वजह से आई तो ठीक है लेकिन सी आएगा ही नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर गर्ल के बारे में बात हो रही है। अगर मैं इस सेंटेंस को केवल इतना लिखता कि यू आर गुड, तो यू आर गुड एक लड़की भी हो सकती है, एक लड़का भी हो सकता है और आई भी हो सकता है। तो यहाँ पर आई, शी और ही, इस वाले सेंटेंस में आई, ही और शी तीनों ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इस वाले सेंटेंस में हम लोग ही नहीं ले सकते क्योंकि यहाँ पे लड़की के बारे में बात हो रही है। आई थिंक आपको एक नया कॉन्सेप्ट मिला होगा। वॉज अ गुड गर्ल। अब यहाँ पे तरुण लड़का है तो लड़की ने किसी थर्ड पर्सन ने बोला, यहाँ पे आई तो है नहीं, इसलिए मैंने आई ले लिया है। अगर मैं चाहूँ कि नहीं मुझे आई नहीं चाहिए तो मैं सी ले सकता हूँ। किताबों से बाहर निकलना पड़ेगा, ये आपको सीखना पड़ेगा। अगर यहाँ पे गर्ल नहीं होता तो फिर आई भी ठीक था, ही भी ठीक था और सी भी ठीक था, क्योंकि तरुण ने किसी से कहा तो उसका तरुण का तो नाम हो गया, तरुण किसी लड़के से तो कह सकता ना ही से, तो यहाँ पर ही भी ठीक था। अब देखते आगे, you said you will be going. अब यहाँ पे ध्यान देना जो मैं ऊपर समझा रहा था कि यू का तो हो गया you, said का हो गया सैड और यहाँ पर हो जाएगा दैट। अब बाहर कोई है नहीं, तो यू ने किससे कहा, या तो यू ने आई से कहा, ठीक है। अंदर चेक किया तो यहाँ पे कोई लड़के के बारे में बात नहीं हुई तो यहाँ पर ही भी हो सकता है। अंदर चेक को कोई लड़की के बारे में बात हो रही है, हाँ लड़की भी शब्द नहीं दिए तो यहाँ पर सी भी ले सकते हैं। आई और ही के अलावा सी भी ले सकते हैं, आपको ये बात सीखनी है। अब यहाँ पर विल बी की जगह हो जाएगा वुड बी गोइंग। अब यहाँ पे शुड बी क्यों नहीं हुआ, क्योंकि देखो रीज़न यहाँ पर है कि यू के साथ में विल ही आता है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर वुड ले लिया। तो आई के हिसाब से यहाँ पे वुड भी आ सकता है, शुड भी आ सकता है, वो ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। तो हमने यहाँ पे सीखना था कि यहाँ पर तीनों में से कोई भी आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे कोई स्पेसिफिक जेंडर के बारे में बात नहीं हुई है। क्लियर? मैं पूरी उम्मीद कर रहा हूँ कि आपका दिमाग ज़रूर घूम चुका होगा कि इतने गहराई से चीज़ें क्यों नहीं समझ में आई और क्यों बुक्स नहीं बताती हैं। खैर उनकी समस्या हम आगे देखते हैं। द कैप्टन सेड, तो द कैप्टन सेड दैट, अब अंदर यू है, कैप्टन ने किससे कहा होगा, मुझसे कहा होगा, ठीक है, ही से भी तो कह सकता है, ठीक है, क्यों लड़कियां नहीं खेलती हैं, लड़कियां भी खेलती हैं, तो सी भी हो सकता है। एक और खेल, यू हैव प्लेड वेल. याद रखो कि कैप्टन किसी एक से भी कह सकता है, आई से भी कह सकता है, ही से भी कह सकता है, सी से भी कह सकता है और, और दे से भी कह सकता है।
You have played well, आप लोगों ने बहुत ही अच्छा खेला है, ये भी तो कह सकता है। तो यू को अगर हम ज़्यादा मान लें तो यहाँ पर फिर हम लोग देम मान के चलते तो फिर यहाँ पर दे भी हो सकता है। तो यू की जगह पर आई, ही, शी और दे भी हो सकता है। हमें कैसे पता चला? हमें इस सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट से पता चला, इस सेंटेंस को पढ़ने के बाद पता चलता है कि यहाँ पर क्या आएगा। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप वो चीज़ें सीखें जो ज़रूरी हैं, जो किताबों से बाहर की दुनिया है, वहाँ पर इंग्लिश है, किताबों इंग्लिश नहीं है, वो सिर्फ कॉन्सेप्ट बताती हैं, लेकिन रियलिटी में चीज़ें कैसी हैं वो चीज़ प्रैक्टिकल से पता चलती हैं। तो यहाँ पर दे भी आ सकता है सेंटेंस पास्ट में, इसलिए यहाँ पर आया जाएगा हैड प्लेड वेल। फिर से सुन लो मेरी बात, कैप्टन ने कहा कि तुमने बहुत अच्छा खेला है, तो तुम का मतलब कैप्टन तो किसी इसका है, इसका मुझसे भी कह सकता है, तो आई भी सही है। किसी लड़के से भी तो कह सकता है ना, ठीक है, लड़कियां भी तो खेलती ना, ठीक है, सभी लोगों से कह सकते तुम लोग सबने अच्छा खेला है, तो दे भी हो सकता है। वी क्यों नहीं हो सकता है? वी इसलिए क्यों हो सकता है क्योंकि हम लोग वी को दे में चेंज करते हैं, इसलिए हमने दे लेना पड़ा। बात आपको समझ में आ चुकी होगी, बहुत लंबे खेल हैं, आगे देखते हैं। The captain said I have no option now. तो the captain का the captain रहेगा, सेड का सेड रहेगा, कॉमा टू कॉमा जगह जाएगा दैट। अब आई को चेंज करेंगे कैप्टन से, तो कैप्टन क्या महिलाएं होती हैं कि पुरुष होते हैं? वेरी गुड, दोनों होते हैं, कॉमन जेंडर हो गया, कॉमन जेंडर का मतलब वेरी गुड ही। सेंटेंस पास्ट में होने की वजह से हो जाएगा हैड नो ऑप्शन और नाउ का हो जाएगा very good then. He said to us, he told us that. अंदर यू है बाहर अस है, तो चेंज करेंगे वी मे का हो जाएगा might go now. Very good, now नहीं होगा देन होगा। अब यहां पर हमने दे क्यों नहीं लिया है, फिर से सुन लो। अब आप कहोगे सर यहां पर आप, आप यहां पर वी भी तो ले सकते हो। अब मैं समझाता हूं, यहां पे हम लोग वी भी ले सकते हैं। अब ये वी कब आएगा और वी कब नहीं आएगा, इसका वीडियो अलग मिलेगा आपको, बिल्कुल ही अलग मिलेगा वी के कॉन्सेप्ट में, तो वो चीज़ एक अलग होगी। फिलहाल अब यहाँ पर वी क्यों आया कैप्टन वाले वीडियो में, सॉरी कैप्टन वाले सेंटेंस में, उसका रीजन समझ लो। अगर हम देखें तो कैप्टन ने तुमसे कहा ठीक है, उससे कहा ठीक है, लड़की से कहा ठीक है, उन लोगों से कहा ठीक है। अब यहाँ पे वी क्यों नहीं आया और आएगा कि नहीं आएगा, सोचो। मैंने लगा तो दिया है, अब आएगा कि नहीं आएगा, इसको देखकर मैंने लगा दिया वहां पर, जो आपको मन कह रहा था कि लगा दो, मैंने लगा दिया। अब आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है, बहुत ही कम लोगों ने कहा कि नहीं आएगा और ज़्यादातर लोग कंफ्यूज हैं और बाकी लोगों का तो कुछ कहना नहीं क्योंकि वो कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया है। सुनो, कैप्टन ने तुमसे कहा, यानी कैप्टन ने तुमसे कहा, या तो किसी लड़के से या मुझसे या उससे कहा या सबसे कहा, उसमें वो खुद इंक्लूड नहीं है। ये नहीं कहा उसने कि हम लोगों ने अच्छा खेला है, उसने कहा कि तुम लोगों ने अच्छा खेला है। यहाँ पर इसका मतलब ये कि कैप्टन खुद को इंक्लूड नहीं कर रहा है, खुद को अलग करके बोल रहा है कि तुम लोगों ने अच्छा खेला है। तो जब लोगों को अलग कर देता है, यानी खुद को अपने से अलग कर दो दूसरे लोगों से, तब वहाँ पर वी नहीं आता है। इस चीज़ को मैं डिटेल में आगे बताऊंगा चल करके, उसके लिए परेशान नहीं होना है। दे क्यों आएगा? क्योंकि वो थर्ड पर्सन को एड्रेस कर रहा है। अब यहाँ पर अस की वजह से यहाँ पर डैट हमें वी लिखना पड़ा है। क्लियर? और ये परेशान बिल्कुल मत होना, मैं एक एक चीज़ों को डिटेल बताऊंगा। मैंने आगे अभी बताया था कि आपको मैं छोड़ दिया था, यहाँ पे अस की जगह वी आएगा कि नहीं आएगा, वो यहाँ पर मैंने क्लियर कर दिया है। ऐसी वो वाला कॉन्सेप्ट जो मैं आगे आपको बता दूंगा, ठीक है। He said to the girl, तो ही का ही हो जाएगा, सेड टू का हो जाएगा टोल्ड, द गर्ल का द गर्ल, और यहाँ पर आ जाएगा दैट। मैंने देखा यहाँ पर योर तीसरे नंबर का चेंज करूँगा मैं बाहर के ऑप्शन से, तो बाहर एक लड़की है, लड़की का मतलब सी है। अब सी के तीसरे नंबर का मैं देखूँ, सी के तीसरे नंबर का होता है हर, तो यहाँ पर हो जाएगा हर। फ्रेंड सेंटेंस पास्ट में होने की वजह से यहाँ पर हो जाएगा माइट। ज्वाइन का ज्वाइन, हमने सीखा था अभी कि अस का हो जाता है देम में, तो यहाँ पर कर देंगे देम। तो मेरे ख्याल से आपके जो यू के जो रूल थे, जो कॉन्सेप्ट था, वो बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा और आपको एक नई अप्रोच, नई थिंकिंग मिली होगी सोचने के लिए कि हमारे सोचने का तरीका नया होना चाहिए। मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको हर चीज़ समझ में आई होगी और जो चीज़ आपको नई नई मिली होंगी वो कुछ लोगों के गले से नीचे नहीं उतरेंगी क्योंकि उन्होंने वो चीज़ कभी नहीं पढ़ी है। हमें बस वही चीज़ें ज़्यादा पसंद होती हैं जो हमने पढ़ी हुई हैं, बस वही पढ़ाओ आपको बहुत अच्छा लगेगा। नई चीज़ बताओ तो वही लोग खुश होंगे जिनको सीखना है, और जिनको टाइम पास करना है वो नहीं सीख पाएंगे। तो दिमाग तो देखो लगाना ही पड़ेगा। उम्मीद कर रहा हूँ आप सीख रहे होगे और सीखोगे।